अब हम बात अगर इन दोनों श्रेणियों में अंतर की करें कि जब हम प्रैक्टिकली इस पे काम करते हैं तो कौन-कौन से अंतर हमको दिखाई देते हैं। तो सबसे पहला अंतर हम ये देखते हैं कि जब हम खंडित श्रेणी की बात करते हैं तो खंडित श्रेणी में केवल एक निश्चित मूल्य यानी कि भिन्नात्मक संख्या और जो दशमलव मूल्य होते हैं वे नहीं होते हैं, यानी पूर्णांक में ही ये व्यक्त किए जाते हैं। दूसरी तरफ अगर हम अखंडित श्रेणी की बात करें तो वहाँ पर पूर्णांक के साथ साथ दशमलव मूल्य या भिन्नात्मक संख्याएं भी हो सकती हैं। वैसे ही अगर हम देखें तो खंडित श्रेणी की हम बात करें तो सिर्फ पूर्णांक के लिए है और अखंडित श्रेणी दोनों का प्रतिनिधित्व कर सकती है, पूर्णांक भी और दशमलव वाले भी। तीसरी अगर हम इसकी बात करें तो इसके जो एक महत्वपूर्ण अंतर है, सबसे महत्वपूर्ण अंतर यही है कि जो खंडित श्रेणी जो होती है उसमें जो आंकड़े प्राप्त होते हैं वो गिनती के रूप में प्राप्त होते हैं, गिनती से, यानी कुल मिला के वो संख्यात्मक आंकड़े जो होते हैं वो गिनती के रूप में प्राप्त होते हैं। और दूसरी बात अगर हम करें कि अखंडित श्रेणी, तो अखंडित श्रेणी के जो आंकड़े होते हैं वो माप के आधार पर प्राप्त होते हैं। जैसे अगर हम एक उदाहरण से देखें तो अखंड खंडित श्रेणी जो है उसमें हम श्रमिकों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या, महिलाओं की संख्या, पुरुषों की संख्या, इस तरह से हम संख्या आंकड़ा आंकड़े उसके प्राप्त करते हैं। लेकिन अगर हम बात अखंडित श्रेणी की करें तो वहाँ पर हम ऊंचाई, भार या माप के और जो मानक है, दूरी, इन सब चीज़ों से जो आंकड़े हैं वो प्राप्त करते हैं। तो ये इसमें सबसे महत्वपूर्ण इसका अंतर है। अब हम बात करते हैं गुण की। गुण क्या है? हम चर एवं गुण एक साथ पढ़ रहे हैं। चर को हमने देखा कि चर क्या है, किस प्रकार से वो परिवर्तित होते हैं। गुण की अगर हम बात करें तो हम कह सकते हैं उदाहरण के तौर पर सुंदरता, बुद्धिमत्ता, कोई संगीत में बहुत पारंगत है, कोई नृत्य कला में, कोई चित्रकला में, ये सारी जो विशेषताएं हैं वास्तव में ये उसके गुण हैं। गुण होते हुए भी हम इनको संख्यात्मक रूप में आंक नहीं सकते। हम ये नहीं कह सकते कि अमुक व्यक्ति के अंदर नृत्य की चार किलो कला है, अमुक व्यक्ति दस हजार सुंदर है, ऐसी कोई संख्या हम गुण में दे ही नहीं पाते हैं। तो इसलिए हम गुण को चरों से भिन्न कर देते हैं। साथ ही हम ये भी देखते हैं कि ये जो गुण होते हैं, क्योंकि उनको हम संख्याओं में नहीं माप सकते, इसलिए इन गुणों के लिए हमको कोटि यानी कि रैंक का प्रयोग करना पड़ता है। आगे आने वाले अध्यायों में हम देखेंगे कि किस प्रकार से रैंक का प्रयोग करते हुए हम प्रश्नों को हल करते हैं।
यहाँ पर अगर हम चर की बात करें तो चर जो होते हैं वो मात्रात्मक विशेषता को बताते हैं और अगर हम गुण की बात करें तो गुण जो होते हैं वो गुणात्मक विशेषता को बताते हैं। तो इस आधार पर भी चरों को गुणों से पृथक किया जा सकता है। अब अगर हम बात आवृत्ति की करें, एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे आती है आवृत्ति। तो आवृत्ति भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण तथ्य है। अगर हमारे पास बहुत सी जानकारियाँ हैं, हम अगर टेबल कंटिन्यूअस सीरीज़ के हों या डिस्क्रीट सीरीज़ के, लेकिन अगर उनमें आवृत्ति नहीं दी गई है तो हम कैलकुलेशन नहीं कर सकते। कैसा उसका रिपीटेशन है, कैसे उसकी बारंबारता है, इसके लिए आवृत्ति का होना ज़रूरी है। आवृत्ति के बारे में हमने इससे पहले कक्षा में भी पढ़ा था। आवृत्ति का प्रयोग क्योंकि इस संपूर्ण प्रक्रिया में सूत्र के रूप में किया जाता है, इसलिए आवृत्ति की गणना करना भी ज़रूरी है। दूसरी एक बात हम ये बता दें कि आवृत्ति को हम F यानी कि फ्रिक्वेंसी से दर्शाते हैं। ये F यानी कि फ्रिक्वेंसी जो होती है, इस तालिका से हम समझते हैं कि ये फ्रिक्वेंसीज जो होती हैं, इन फ्रिक्वेंसी को जब हम टोटल करते हैं, जोड़ते हैं, तो हम उसको कैपिटल एन से दर्शाते हैं। ये तो रही आवृत्ति की बात। अब अगर हम आगे देखें तो हम यहाँ पे देखते हैं सांख्यिकीय श्रेणियाँ क्या हैं। स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत हम बहुत सारी श्रेणियों का भी अध्ययन करते हैं। ये जो श्रेणियाँ हैं और इनके जो प्रारूप है, इनको पहचानना है, इनके आधार पर ही हम व्यवहारिक प्रश्नों का अध्ययन करते हैं, उनको हम सॉल्व करते हैं। तो कौन-कौन सी श्रेणियाँ हैं इसमें, ये हम देखेंगे। सांख्यिकी की इन श्रेणियों को दो भागों में बांट दिया गया है। इनको हम गुण के आधार पर बांट सकते हैं और साथ ही इनको हम रचना के आधार पर बांट सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि वास्तव में ये श्रेणियां हैं क्या। श्रेणियों को समझने के लिए आइए हम सेक्राइड्स की परिभाषा का अध्ययन करते हैं। एच सेक्राइड के अनुसार सांख्यिकी की तरह प्रयुक्त होने वाली श्रेणी को वस्तुओं या सेवाओं के गुणों के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जिन्हें किसी तर्कपूर्ण ढंग से रखा जा सकता है। कुल मिलाकर अगर हम श्रेणी क्या है इसका उत्तर जानना चाहें तो साधारण अर्थों में हम कह सकते हैं श्रेणी तर्कपूर्ण ढंग से रखी गई पदों की एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें पदों को गुण के आधार पर क्रमबद्ध ढंग से रखा जाता है। पहले भी हमने देखा कि किस तरह हम श्रेणियन करते हैं। विजातीय जो समंक होते हैं उनको हम उनकी सजातीयता के आधार पर अलग-अलग समूहों में विभक्त कर देते हैं। तो ये जो समूह है वो अलग-अलग श्रेणियों के अनुसार विभाजित किए जाते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि इसके दो आधार होते हैं, दो आधारों पर हम इनको बांट सकते हैं। एक तो हम इनको गुण के आधार पर बांट सकते हैं और दूसरा रचना के आधार पर बांट सकते हैं। अब हम गुण की अगर बात करें तो गुण के अंदर भी इनके तीन वर्गीकरण होते हैं। कौन-कौन से? समय के अनुसार श्रेणियन करना, स्थान के अनुसार श्रेणियन करना या परिस्थिति के अनुसार श्रेणियन करना। अगर हम समय, जैसे कि नाम से स्पष्ट है, समय के अनुसार, यानी कि ये वर्ष भी हो सकता है, माह भी हो सकता है, दिन भी हो सकता है, सप्ताह भी हो सकता है, घंटे मिनट भी हो सकते हैं। जब हम इन मानकों के आधार पर श्रेणियन करते हैं, समय के आधार पर जब हम श्रेणियन करते हैं तो इनको हम कहते हैं समयानुसार श्रेणियन। तो समयानुसार श्रेणियन का अगर हम एग्जाम्पल देखें तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर जनगणना वर्ष 1901 से 1941 तक के आंकड़े दिए हुए हैं। 1901 की अगर हम जनगणना की बात करें तो जनसंख्या जो करोड़ों में दी हुई है, 1901 में 23.8 करोड़, 1911 में 25.2 करोड़, 1921 में 25.1 करोड़, 1931 में 27.9 करोड़ और 1941 में जनसंख्या जो है वो 31.9 करोड़ है। तो यहाँ पर जो आंकड़े दिए हुए हैं ये समयानुसार दिए गए हैं। 1901, 1911, 1921, 1931, 1941, इस तरह के जो आंकड़े होते हैं समय के अनुसार वो जो दर्शाए जाते हैं ये समयानुसार आंकड़े कहलाते हैं। इस तरह के आंकड़े वर्ष में जो दिए हैं ऐसे माह में भी दिए हो सकते हैं। जैसे कि बारिश के जब हम आंकड़े निकालते हैं कि इस सप्ताह बारिश हुई तो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार प्रत्येक दिन कितनी कितनी बारिश हुई। जब मौसम विभाग के आंकड़ों को आप देखते होंगे कुछ इस तरह के आंकड़े मौसम विभाग द्वारा बारिश के दौरान जारी किए जाते हैं कि किस हफ्ते में कितनी बारिश देखने को मिली, मापी गई। तो क्योंकि ये सप्ताह के अनुसार निकाले गए, सप्ताह के दिनों के अनुसार ये निकाले गए आंकड़े हैं, तो ये भी आंकड़े क्योंकि समय के अनुसार निकाले गए यानी कि समयानुसार आंकड़े ये कहलाते हैं। अब अगर हम बात करें स्थानानुसार की, तो नाम से स्पष्ट है यहाँ पे कि स्थान के अनुसार ये वर्गीकरण किया जाता है। जैसे कि पिछले अध्यायों में हमने देखा कि किस तरह साक्षरता का जो प्रतिशत हम देख रहे थे, छत्तीसगढ़ का, बिहार का, बंगाल का, आ, उत्तर प्रदेश का, मध्य प्रदेश का, यहाँ पर हमने बहुत सारे क्षेत्र के अनुसार हमने साक्षरता के आंकड़े वहाँ पर देखे थे। अब यहाँ पर जैसे एक उदाहरण के तौर पे स्पष्ट किया जा सकता है कि 1971 में भारत में पाँच राज्यों में प्रति हजार पुरुषों के पीछे स्त्रियों की संख्या क्या थी, लिंग अनुपात यहाँ पर बताने का प्रयास किया जा रहा है। तो अगर हम इन पाँच राज्यों में बात करें, सबसे पहले पंजाब की, तो ये जो आंकड़े हैं, पंजाब में जो लिंगानुपात था वो आठ सौ पैंसठ, उत्तर प्रदेश की बात करें तो आठ सौ उन्यासी, मध्य प्रदेश की बात करें तो नौ सौ इकचालीस, गुजरात की बात करें तो नौ सौ चौंतीस और बिहार की बात करें तो नौ सौ चौवन जो है वो 1971 के अनुसार पाँच राज्यों में प्रति हजार पुरुषों के पीछे स्त्रियों की संख्या दी गई है। मुख्य बिंदु यहाँ ये है कि ये जो आंकड़े दिए गए हैं वो स्थान के अनुसार दिए गए हैं, अलग-अलग राज्यों के आंकड़े हैं, अलग-अलग राज्य अलग-अलग स्थानों पर हैं। तो इस तरह से चाहे आप साक्षरता का प्रतिशत अलग-अलग राज्यों के अनुसार लिखें या आप प्रति व्यक्ति आय के आधार पर अलग-अलग राज्यों की जो कुल आय है उनका अगर हम अलग-अलग प्रतिशत लिखें, या फिर हम इस तरह से स्त्री और पुरुष के लिंगानुपात की बात करें अलग-अलग राज्यों के आधार पर, तो क्योंकि ये सारे स्थान के अनुसार हो रहे हैं तो ये जो आंकड़े होते हैं वो स्थानीय आंकड़े कहलाते हैं। जैसे मैंने पिछले पॉइंट में भी एग्जाम्पल दिया कि मौसम विभाग कई बार बारिश के दौरान आंकड़े अपने प्रस्तुत करता है कि किस राज्य में कितनी बारिश हुई, तो उन राज्यों के हिसाब से जो अलग-अलग आंकड़े हमारे सामने आते हैं, क्योंकि वो आंकड़े स्थान के अनुसार आते हैं, यानी कि वो भी आंकड़े स्थानीय आंकड़ों के अंतर्गत आते हैं और इसके अकॉर्डिंग हम जिन श्रेणियों का निर्माण करते हैं वो स्थानीय आधार पर बनी हुई श्रेणियां कहलाती हैं। ये रही स्थान की बात। अब अगर हम बात करें परिस्थिति की, तो अनुसंधान की पूरी प्रक्रिया में जिन जिन विषयों पर हम बात करते हैं, जैसे जैसे परिस्थिति बनती है उसको हम सारणीयन करके अलग-अलग तरीके से लिखते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर हम इस तरह तरीके का एक टेबल बनाते हैं, इस टेबल में दो परिवार अ और ब, दो परिवार हमने माना है, उसका हमने यहाँ पर उल्लेख किया है और इनकी जो मासिक आय है उस आय के अनुसार ये कितना व्यय करते हैं और किन-किन चीज़ों पर व्यय करते हैं, किन-किन मदों पर व्यय करते हैं, उसका उल्लेख इस श्रेणी, श्रेणी में किया गया है। इस श्रेणी में आप देख रहे हैं कि व्यय की मदें हैं अलग-अलग, जैसे कि परिवार अ और ब का अगर हम देखते हैं तो परिवार अ जो है उसकी आय मान लीजिए पाँच सौ रुपये प्रति माह है और परिवार ब जो है उसकी आय आठ सौ रुपये प्रति माह है।
ये दोनों ही परिवार अगर अलग-अलग मदों पर व्यय करते हैं तो अगर हम भोजन की बात करें, पहली मद हम भोजन की बात करें तो परिवार आ जो है वो दो सौ रुपये प्रति माह और परिवार ब जो है वो दो सौ तीस रुपये प्रति माह भोजन पर व्यय करता है। वैसे ही अगर हम वस्त्र की बात करें तो परिवार आ जो है वो सौ रुपये और परिवार ब जो है वो दो सौ रुपये भोजन पर व्यय करता है। वैसे ही अगर हम किराया की बात करें, अगर वो किराए के घर में रह रहे हैं तो परिवार आ जो है वो अस्सी रुपये और परिवार ब जो है आप देख रहे हैं सौ रुपये व्यय करता है। वैसे ही ईंधन पर परिवार आ चालीस रुपये और परिवार ब पचास रुपये व्यय करता है। साथ ही विविध व्यय जो होते हैं छोटे मोटे, उन पर परिवार आ जो है वो अस्सी रुपये और परिवार ब जो है वो बीस रुपये व्यय करता है। तो यहाँ पर बंटवारा जो हुआ, वर्गीकरण जो हुआ, श्रेणियाँ जो बनी वो किस आधार पर बनी, परिस्थिति के अनुसार। दोनों की अलग-अलग परिस्थितियां हैं। परिवार अ की जो मासिक आय है वो पाँच सौ है और परिवार ब की जो मासिक आय है वो आठ सौ है। दोनों की अलग-अलग परिस्थितियां हैं और दोनों ही आप यहाँ पे देख रहे हैं कि दोनों ही परिवार अलग-अलग मदों पर अलग-अलग राशि खर्च कर रहे हैं। तो इस तरह की जब हम श्रेणियों का निर्माण करते हैं तो वे श्रेणियां परिस्थिति अनुसार बनाई गई श्रेणियां कहलाती हैं। अब हम इन श्रेणियों का वर्गीकरण रचना के आधार पर देखेंगे। रचना के आधार पर इन श्रेणियों को तीन भागों में बांटा गया है: व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित श्रेणी और अखंडित श्रेणी। व्यक्तिगत श्रेणी की अगर हम बात करें तो जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि व्यक्तिगत यानी कि किसी व्यक्ति विशेष से संबंधित अलग-अलग व्यक्तियों के लिए जो सूचना एकत्र की जाती है वो अलग-अलग होती है, किसी ग्रुप में या समूह में नहीं होती। प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग-अलग प्रश्नावली भरवाकर प्रत्येक व्यक्ति से अलग-अलग सूचनाएं ली जाती है, या फिर इसके जो आंकड़े होते हैं वो व्यक्तिगत होते हैं। तो अगर हम व्यक्तिगत श्रेणी की हम बात करें तो कुछ इस तरह से प्रश्न हमारे सामने आते हैं। परिवारों का नाम यहाँ पर दिया गया है और उनकी मासिक आय रुपए में दी गई है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, परिवार ए जो है उसकी मासिक आय दो सौ पचास रुपये है, परिवार बी की मासिक आय एक सौ पचहत्तर रुपये है, परिवार सी की मासिक आय अठारह सौ रुपये है, परिवार डी की मासिक आय पाँच सौ रुपये है और परिवार ई की मासिक आय एक हज़ार रुपये है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो मासिक आय 250, 175, 1800 रुपये दी गई है, ये परिवार ए, बी, सी यानी व्यक्तिगत किसी एक परिवार के लिए दी गई है। जो पहली 250 रुपये मासिक आय है वो सिर्फ परिवार ए के लिए है।
जो आय 175 है वो सिर्फ परिवार बी के लिए है। इस तरह से ये जो श्रेणी है ये बता रही है कि ये व्यक्तिगत है, किसी व्यक्ति विशेष के लिए है। अब अगर हम खंडित श्रेणी की बात करें तो हमने जैसे कि देखा कि जब हम व्यक्तिगत श्रेणी की बात कर रहे थे तो वहाँ पर हमारे पास व्यक्तिगत जानकारियाँ थी, लेकिन किसी प्रकार की फ्रिक्वेंसी या आवृत्ति नहीं थी। लेकिन जब हम खंडित श्रेणी की बात करते हैं यानी कि डिस्क्रीट सीरीज की बात करते हैं तो वहाँ पर स्थिति कुछ और रहती है, यहाँ आवृत्ति दी रहती है। अगर हम प्रश्नों को पहचानने की बात करें, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि प्रश्नों को हल करने से पहले ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि वास्तव में वो किस श्रेणी का प्रश्न है, क्योंकि प्रत्येक श्रेणी के प्रश्नों के जो हल करने के फॉर्मूले हैं, जो तरीके हैं, वो भिन्न-भिन्न होते हैं। तो अगर हम खंडित श्रेणी की बात करें तो खंडित श्रेणी में जैसे कि मैंने बताया कि फ्रिक्वेंसी यानी कि आवृत्ति की भी जानकारी दी जाती है। तो कुछ इस तरह से प्रश्न हमको प्राप्त होता है, जैसे कि उदाहरण के तौर पर यहाँ पर दैनिक मजदूरी दी हुई है और साथ में अगले कॉलम में श्रमिकों की संख्या दी गई है। यानी कि जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि तीन रुपए जो है वो बारह श्रमिकों की मजदूरी है, यानी बारह श्रमिक ऐसे हैं जिनको तीन तीन रुपए मिलता है। दूसरा चार रुपए पंद्रह श्रमिक, यानी पंद्रह श्रमिक ऐसे हैं जिनकी मजदूरी जो है वो चार चार रुपए उनको मिलती है। तीसरी स्टेप की अगर हम बात करें तो पाँच दैनिक मजदूरी और बीस श्रमिकों की संख्या, यानी बीस श्रमिक ऐसे हैं जिनकी दैनिक मजदूरी पाँच पाँच रुपए है। वैसे ही नेक्स्ट स्टेप में छः रुपए दैनिक मजदूरी और श्रमिकों की संख्या पच्चीस, कहने का मतलब है कि पच्चीस श्रमिक ऐसे हैं जिनकी मजदूरी जो है वो छः छः रुपए प्रतिदिन है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि किसी श्रमिक विशेष के लिए कोई जानकारी नहीं है। पहले वो जानकारी बारह श्रमिकों के बारे में देता है, फिर पंद्रह श्रमिकों के बारे में देता है। तो क्योंकि यहाँ पर आवृत्ति दी हुई है, यानी पहले स्टेप की अगर हम बात करें तो बारह श्रमिकों की एक साथ सूचना दे दी गई है, फिर हम देखते हैं कि पंद्रह श्रमिकों की एक साथ सूचना दे दी गई है। तो ये जो श्रमिकों की संख्या है ये आवृत्ति यहाँ पर दी गई है। तो बहुत आसानी से हम इस तरह के प्रश्नों को पहचान सकते हैं जहाँ पर इस तरह के मूल्यों के साथ साथ आवृत्ति भी दी हो, वो जो प्रश्न होते हैं वो खंडित श्रेणी के प्रश्न यानी डिस्क्रीट सीरीज के प्रश्न होते हैं।
अब अगर हम कंटिन्यूअस सीरीज की बात करें, अखंडित श्रेणी की हम बात करें, तो अखंडित श्रेणी के जो प्रश्न होते हैं वो बहुत आसानी से पहचान में आ जाते हैं, क्योंकि उन सारे प्रश्नों में वर्गांतर दिया रहता है, वर्ग समूह बनाकर दिए रहते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं एक उदाहरण अखंडित श्रेणी का, यहाँ पर वर्ग समूह दिए गए हैं। वास्तव में ये जो वर्ग समूह है ये पुस्तकों पर व्यय है और दूसरे कॉलम में जो दिया है वो छात्रों की संख्या है। हम इसको इस तरह से पढ़ेंगे कि शून्य से दस रुपए के बीच में जो व्यय किया गया है पुस्तकों पर, वो कितने छात्रों ने किया है? पांच छात्रों ने। उसके बाद हम कहेंगे कि 10 से 20 रुपए के बीच व्यय कितने लोगों ने किया है, कितने छात्रों ने किया है? सात छात्रों ने। फिर हम बोलेंगे कि 20 से 30 रुपए व्यय, 20 से 30 के बीच में किसी ने 22 रुपए खर्च किया, किसी ने 24, किसी ने 25, किसी ने साढ़े पच्चीस। तो इन 20 से 30 के जो व्यय है वो 12 छात्रों के द्वारा किए गए हैं। फिर 30 से 40 रुपए के बीच का जो व्यय है वो 18 छात्रों के द्वारा और 40 से 50 रुपए जो व्यय है वो 8 छात्रों के द्वारा किया गया है। कुल मिलाकर हम इसको इस तरह से समझ पा रहे हैं कि व्यय का एक वर्ग दे, बनाकर दे दिया गया है। अलग-अलग इसको ना लिखकर, व्यक्तिगत रूप से ना लिखकर शून्य से दस रुपए, दस से बीस रुपए, बीस से तीस रुपए, इस तरह से इनके वर्ग बना दिए गए हैं। और चूंकि यहाँ पर छात्रों की संख्या दी गई है तो ये छात्रों की संख्या जो हमारे लिए वो फ्रिक्वेंसी है, आवृत्ति है। तो इस तरह के जो प्रश्न जिसमें वर्ग दिए हुए हो और साथ में फ्रिक्वेंसी यानी कि आवृत्ति दी हुई हो, ये अखंडित श्रेणी के प्रश्न होते हैं और यही इस तरह से श्रेणियों का निर्माण करना ही अखंडित श्रेणी कहलाता है। अब अगर हम इनमें अंतर की बात करें, हमने यहाँ पर तीनों श्रेणियां देखी, व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित श्रेणी और अखंडित श्रेणी। श्रेणियों की अगर हम बात करें तो बहुत थोड़े से अंतर है इनमें। पहचान का जो तरीका है वो कुछ छोटे-छोटे से बिंदुओं के आधार पर हम इसको पहचान पा रहे हैं। जैसे कि व्यक्तिगत श्रेणी में हम देख रहे हैं कि वो किसी व्यक्ति विशेष के लिए होती है। जैसे हमने देखा कि परिवार ए, परिवार बी, या हम रोल नंबर के आधार पर अगर हम उदाहरण बनाते हैं तो वो कुछ इस तरह से बनेगा कि रोल नंबर 1201 को 40 अंक मिले, रोल नंबर 1202 को 30 अंक मिले, रोल नंबर 1203 को 45 अंक मिले। कहने का मतलब है कि व्यक्तिगत रूप से प्रदर्शित हो रहा है। रोल नंबर एक मतलब सिर्फ एक स्टूडेंट, रोल नंबर दो मतलब सिर्फ एक स्टूडेंट। तो क्योंकि व्यक्तिगत रूप से ये प्रदर्शित होती है इसलिए व्यक्तिगत श्रेणी है। लेकिन खंडित श्रेणी की अगर हम बात करें तो वहां पर हम देखते हैं कि किसी एक को नहीं बल्कि विद्यार्थियों की पूरी संख्या को वो एक साथ प्रदर्शित करता है। वैसे ही अगर हम अखंडित श्रेणी की बात करें तो वहां पे भी आप देखते हैं कि व्यक्तिगत ना होके पूरे ग्रुप में, पूरे समूह में वो प्रदर्शित करता है समंकों को।
वैसे ही अगर हम दूसरी बात करें तो यहाँ पर जो आवृत्तियाँ होती हैं वो व्यक्तिगत श्रेणी में कहीं पे दिखाई नहीं देती। लेकिन अगर हम खंडित श्रेणी और अखंडित श्रेणियों की बात करें तो आप देखते हैं कि दोनों में हमको आवृत्तियाँ दिखाई देती हैं। वैसे ही एक अंतर और कहा जा सकता है कि ये जो व्यक्तिगत श्रेणी के जो प्रश्न है, यहाँ पर हम देखते हैं कि इसमें एक निश्चित अंतर पर मूल्य होते हैं। लेकिन अगर हम खंडित या अखंडित श्रेणी की बात करें तो हालाँकि व्यक्तिगत श्रेणी में जो निश्चित अंतर पर मूल्य होते हैं वो ही खंडित में भी होते हैं, समान डिफरेंस उसमें भी होता है। लेकिन अगर हम वर्गांतर वाले यानी कि अखंडित श्रेणी की बात करें तो उसके जो वर्ग होते हैं, उसके जो समंक होते हैं वो वर्गों में बटे होते हैं, जैसे कि अभी हमने उदाहरण में देखा था। तो ये तो रही इन तीनों श्रेणियों में अंतर की बात। अभी तक हमने देखा कि किस तरह से वर्गांतरों के अंतर्गत हम वर्ग श्रेणियां बनाते हैं, व्यक्तिगत, खंडित और अखंडित श्रेणियों के बारे में हमने जाना, ये किस किस आधार पर बनाए जाते हैं ये भी हमने देखा। अब हम देखेंगे समंकों का संपादन, एडिटिंग ऑफ डेटा। तो एडिटिंग यानी कि संपादन करने के लिए हमें क्या करना होता है, हम जो आंकड़े संकलित करते हैं, एकत्रित करते हैं, उनमें बहुत सारी अशुद्धियाँ भी होती है, बहुत सी गलतियाँ होती हैं। कुछ गलतियाँ ऐसी होती है जो पकड़ में आ जाती है, कुछ गलतियाँ ऐसी होती है जिन्हें हम नहीं पकड़ पाते। साथ ही हम यह भी कह सकते हैं कि कुछ गलतियों को सुधारा जा सकता है, कुछ को हम नहीं सुधार पाते। तो इनका, इनको फिर से देखना कि कहाँ पे गलती हुई है, कहाँ पे शुद्धता है, ये सब जो कार्य होते हैं यानी सुधार के जो कार्य होते हैं वो सारे कार्य संपादन के अंतर्गत आते हैं। अब अगर हम समंकों के संपादन की बात करें तो ये पूरी क्रिया तीन भागों में बटी हुई है। कौन-कौन से तीन भाग हैं? परिशुद्धता, उपसाधन और सांख्यिकीय विभ्रम। इन तीनों भागों में ये पूरी संपादन की प्रक्रिया बटी हुई है। अब अगर हम बात परिशुद्धता की करें, जाहिर सी बात है चाहे किन्हीं विधियों का प्रयोग कर लिया जाए और कितनी भी सावधानी रख ली जाए, फिर भी जब समंकों का संकलन होता है तो संकलन से लेके निष्कर्ष तक की पूरी प्रक्रिया इतनी जटिल होती है कि त्रुटि की संभावना बनी ही रहती है। इसीलिए बॉडिंगटन ने कहा है कि सामान्य सच्चाई यह है कि गणित या लेखांकन के अर्थ में शत प्रतिशत शुद्धता सांख्यिकीय जो अनुसंधान हम करते हैं उसमें संभव नहीं है। यानी कि कितना भी प्रयास कर लिया जाए, इस पूरी जटिल प्रक्रिया में कहीं ना कहीं कोई ना कोई अशुद्धता रह जाती है।
अगर हम परिशुद्धता की बात करें तो इसके अंतर्गत हम शुद्धताओं की सीमा को भी निश्चित करते हैं। कैसे निश्चित करते हैं शुद्धताओं की सीमा को और क्या है, इसके बारे में हम देखते हैं कि दो कईयों तरीके से वैसे हम इसको शुद्ध कर सकते हैं, लेकिन एक अगर हम बात करें अनुमान के आधार पर तो कुछ सीमाएँ ऐसी होती, कुछ अशुद्धताएँ ऐसी होती है जो एक निश्चित सीमा तक शुद्ध की जा सकती हैं। जैसे अगर हम बात करें इस उदाहरण से कि मान लीजिए राष्ट्रीय आय सात सौ उनचालीस रुपये नब्बे पैसा हमने कैलकुलेट किया, बड़ा अटपटा सा फिगर लगता है, कई बार हम इसको बोलते हैं राउंड ऑफ कर देते हैं, तो इसको हम सुधार के सात सौ चालीस रुपये कर सकते हैं। वैसे ही अगर हम जनगणना की अगर बात कर रहे हैं तो पूरे देश की अगर हम जनगणना कर रहे हैं, वहाँ पे दो चार व्यक्ति अगर छूट जाते हैं तो जो हमें आंकड़े प्राप्त होते हैं उसमें और वास्तविक जो रिजल्ट आता है उसमें बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहता है। लेकिन अगर यहीं पर हम बात करें कि कुछ परिवारों की अगर हम बात करते हैं कि कुछ परिवारों के आय पे अगर हम अध्ययन करते हैं और परिवार के कुछ सदस्य छूट जाए, मान लीजिए एक परिवार में दस सदस्य हैं जो रोजगार प्राप्त हैं, अगर हम इनका अध्ययन कर रहे हैं, इनकी आय का अध्ययन कर रहे हैं, इसमें से तीन सदस्य छूट जाते हैं जिनके बारे में हम आंकड़े एकत्र नहीं कर पाते उनकी आय के बारे में, तो 10 में से तीन सदस्यों का छूट जाना कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा आंकड़ा है जो कि अनुसंधान के पूरे परिणाम को प्रभावित कर सकता है। तो ये जो परिशुद्धता है ये जो शुद्धता की सीमा के निकटतम हो ऐसा प्रयास करना चाहिए। इसी के इसी के अंतर्गत बाउले ने कहा है कि सामान्य उपयोग में केवल निश्चित प्रचलित शुद्धता ही आवश्यक है, यानी जितना ज़्यादा हम प्रयास करें कि वो शुद्धता के समीप हो, जैसे 39.67 है तो हम उसको 40 कर लें, तो कम से कम इतनी शुद्धता तो होनी चाहिए, ऐसा बाउले का मानना है। अब बात अगर हम उपसाधन की करें, अप्रॉक्सीमेशन की करें, यानी कि आंकड़ों को इस तरह से अप्रॉक्सीमेट करके ला लिया जाए कि उनकी कैलकुलेशन, उनकी गणना जो है वो थोड़ी सी आसान हो जाए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्यों किया जाए ऐसा, तो सबसे महत्वपूर्ण बात ये निकल के आती है कि जटिलता को सरल बना लिया जाए। जाहिर सी बात है जब हम पॉइंट में कैलकुलेशन करते हैं तो बहुत जटिल सा लगता है, तो पॉइंट को हम राउंड ऑफ करके उसको, उस संख्या को थोड़ा सा आसान बना लेते हैं। एक तो ये बात, इन्हीं आंकड़ों को हम शुद्धता के कितने निकट ले जा सकते हैं, कहाँ तक हम इसको शुद्ध कर सकते हैं, इसके लिए उपसाधन की कई रीतियाँ होती हैं जो आंकड़ों को कभी लाख में, कभी हजार में, कभी सैकड़े में और कभी दहाई में शुद्ध करती हैं। आइए देखते हैं कि इन आंकड़ों को किस तरह से हजार, सैकड़ा, दहाई या इकाई के आधार पर हम इसको शुद्ध करते हैं।